Family, welcome back to my channel bless mommy. बहुत सिंपल Afghani Omelette की रेसिपी लेके आई हूँ। नॉर्मली हम लोग ऑमलेट बनाते हैं, बट ये थोड़ा अफ़गानी स्टाइल से बनाना मैं आपको बताऊंगी। बहुत सिंपल है, बहुत टेस्टी बनता है। आप इसको चाहे तो breakfast में ले सकते हो, ब्रंच में ले सकते हो, इवनिंग स्नैक में ले सकते हो, या जैसे आपको जब खाना आप बना के खा सकते हो, क्योंकि बहुत क्विक बन जाती है और बहुत ही यमी बनती है। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं।
तो सबसे पहले इस रेसिपी को बनाने के लिए हम लेंगे एक पैन और उसमें मैं दो बड़े चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ और अब इस ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो आप इसमें देख सकते हैं मैंने बहुत फाइनली चॉप इसमें पटेटो डाले हैं। दो बड़े पटेटो लिए हैं मैंने, छोटे छोटे पीसेस में कट कर दिया है और अब हम इसको अच्छे से सौते कर लेंगे। अभी समय इसमें और कुछ हमें नहीं डालना है, बस इसको देखिए अच्छे से हमें हल्का सा करना ताकि हल्के से सॉफ्ट हो जाएं। तो ये सॉफ्ट हो गए हैं और अब हम इसमें डाला है मैंने एक बड़ा प्याज, जिसे अगेन मैंने फाइनली चॉप करके डाला है और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू के साथ ताकि ये भी थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। बस थोड़ा सा हम इसको ऐसे हिला लेंगे। तो बस ये देखिए हो गया। और अब हम इसमें डालेंगे दो टमाटर, जिसे अगेन मैं फाइनली चॉप करके ही डालूंगी। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा पसंद है टमाटर तो आप इसमें थोड़ा और एक बढ़ा सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से टमाटर डाल दिए। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब, एक छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ काली मिर्च। हाँ जी, इसमें सिर्फ काली मिर्च और नमक ही डालेंगे और कुछ मसाले नहीं डालते हैं। और एक छोटा चम्मच ही मैं डालूँगी नमक। आप अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट नमक की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। बस अच्छे से ये नमक और काली मिर्च मिक्स हो गया है। और अब हम इसको ढक के अच्छे से रख देंगे। तो ये मैंने लिड लगा दी है और मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से ढक के रख दूंगी। तो देखिए तीन मिनट के बाद जब मैंने लिड हटाई तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं दिख रहा है। और अब ये अच्छे से थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। तो यहाँ मैं आप देख सकते हैं एग को इस तरीके से तोड़ के डाल दे रही हूँ।
तो ये लीजिए, ये भी मैंने डाल दिया। मैंने तीन एग डाले हैं। अगर आपको चार डालने हैं, आप इसमें चार भी आराम से डाल दीजिए। और थोड़ा थोड़ा नमक और काली मिर्च मैं एग के ऊपर डाल दे रही हूँ। अगर आपको फुल्ली फ्राइड चाहिए तो आप इसको छः से सात मिनट तक अच्छे से ढक के पकाएँ। अगर आपको हाफ़ फ्राइड पसंद है तो आप इसको दो मिनट ऐसे ढक के रख सकते हैं। क्योंकि मुझे इसको फुल्ली अच्छे तरीके से पकाना था तो मैंने इसको छः से सात मिनट के बाद मैं लिड हटा के देख रही हूँ और ये अच्छे से पक गया है। तो चलिए इसकी थोड़ी सी गार्निश कर लेते हैं। तो गार्निश मैं सिर्फ करूँगी धनिया पत्ती से। मैं इसमें हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ, अगर आपको पसंद है आप इसमें हरी मिर्च डाल सकते हैं। तो लीजिए देखिए मेरा बिल्कुल Afghani Omelette बनके रेडी है। है ना सिंपल रेसिपी? तो ये देखिए कितना यमी और टेम्पटिंग लग रहा है। तो आप भी बनाइएगा और अपने कमेंट ज़रूर करके बताइएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। तो देखिए कितना इजीली आप देख सकते हैं निकल आया ये। ये देखिए पूरा ये अच्छे से पक गया है, आलू भी अच्छे से गल गए हैं, टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी, है ना अच्छी? तो इसे ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा मुझे वैल्यूबल कमेंट्स अपने कि आपको कैसा लगा बना के और कैसा लगा इसका टेस्ट। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाना और अपने वैल्यूबल कमेंट्स करना, वीडियो को शेयर करना और जो सब्सक्राइब बटन के पास बेल बटन है उसे ज़रूर प्रेस कर देना सो that आपको न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.